हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। तो मैं आज आपके लिए फिर से एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। आज हम बनाएंगे बेसन के टेस्टी से गट्टे, राजस्थानी स्टाइल के गट्टे जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। चलो फिर सबसे पहले इसके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच सौंफ, थोड़ी सी अजवाइन, एक चम्मच साबुत धनिया। इसको हम कूट लेंगे, इसका दरदरा सा पाउडर रेडी कर लेंगे। आप चाहें तो इसको मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हो। गट्टे बनाने के लिए एक कटोरी बेसन लेंगे और जो ये खड़े मसाले कूटे थे वो सब इसमें ऐड कर देंगे। खड़े मसालों से गट्टों का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। आधा चम्मच नमक, आधी चम्मच लाल मिर्च, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी अजवाइन, आधा चम्मच के लगभग कसूरी मेथी क्रश करके डाल देंगे, आधा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और थोड़ा सा देसी घी। अब इसको तीन चम्मच दही डालकर मैं अच्छे से गूंद लूँगी। आप ट्राई करें, इसको दही से ही गूंथना है आटे को, पानी का कम यूज़ हो। इसमें देसी घी ऐड किया है और दही से आटा गूंदने पर हमारे गट्टे सॉफ्ट बनेंगे, तो हमें किसी बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर वगैरह की कुछ नीड ही नहीं है इसमें डालने की। आटे को हमने बहुत अच्छे से गूंदना है ताकि सारे मसाले और घी पूरा अच्छे से आटे में मिक्स हो जाए और हमारे गट्टे सॉफ्ट बने। डो रेडी होने के बाद इस पर थोड़ा सा ऑयल लगाकर दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। इसके बाद चकले पर आटे को हमने ऐसे फैलाना है, इससे गट्टे बहुत सॉफ्ट बनेंगे क्योंकि घी अच्छे से मिक्स हो जाएगा इसमें। अब डो को चकले पर या फिर कुछ प्लेन सरफेस पर रखकर आप इसे सिलेंड्रिकल शेप दे दें इसको। ये देखो कितना स्मूथ सा लग रहा है। बीच से पीसेस कट करके इसकी हम छोटी छोटी लोई रेडी कर लेंगे। लोई रेडी करने के बाद इसको फिर से हम ऐसे सिलेंड्रिकल शेप दे देंगे। लेंथ के अकॉर्डिंग आप इनको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लें और साइड से ऐसे थोड़ा प्रेस करके शेप दे देंगे। फ्रेंड्स, आपको याद रखना है कि जब आपने गट्टे बनाने हैं तो इसको बहुत ज़्यादा लंबा नहीं बनाना है, क्योंकि जब आप इसको पैन में बॉईल करने के लिए रखेंगे तो ये टूट जाएंगे। इसीलिए इसको पीसेस में कट करके छोटी छोटी शेप दे देनी है। अब देखो गट्टे हमारे सारे रेडी हो गए हैं। मैंने पैन में पानी बॉईल होने के लिए रख दिया था। सारे गट्टे इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। दस से पंद्रह मिनट में हमारे गट्टे अच्छे से बॉयल होके पक जाएंगे। जब ये पक जाएंगे तो अपने आप ही ऊपर आ जाएंगे, तो आपको पता लग जाएगा गट्टे अच्छे से पक गए हैं। तो अब हमारे गट्टे पक गए हैं, इसलिए हम इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे। देखो गट्टे हमारे कितने फूल गए हैं, अच्छे से रेडी हुए हैं। अब इनको पतले पतले पीसेस में कट कर लेंगे, बहुत ज़्यादा मोटा हमने इसको नहीं रखना है। तो गट्टे भी सब कट गए हैं। अब एक कटोरी दही लेकर उसमें एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे हमारी ग्रेवी में बहुत ही अच्छा कलर और बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है। ग्रेवी बनाने के लिए दो टमाटर का मैंने पेस्ट बना लिया है, प्याज को बारीक बारीक चॉप कर लिया है और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। पैन में ऑयल गरम करके एक चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा चटक जाएगा तो इसके बाद हम जो प्याज चॉप किए थे वो डाल देंगे। प्याज को हमने अच्छे से भून लेना है, इसको बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कर लेना है हमने।
प्याज हमारे भुन जाएंगे तो अदरक लहसुन का पेस्ट, टमाटो प्यूरी और थोड़ी सी कसूरी मेथी क्रश कर कर डाल देंगे। कसूरी मेथी से गट्टे का टेस्ट बहुत ही अच्छा एनहेंस होगा और सब्जी में खुशबू भी बहुत ही अच्छी आएगी। एक दो मिनट करछी से चला लेंगे। उसके बाद दस मिनट के लिए हम इसको ढककर रख देंगे ताकि हमारे टमाटर अच्छे से गल जाएं। गैस को लो टू मीडियम पर ही रखें, तेज़ गैस पर नहीं पकाना है। टमाटर प्याज अच्छे से हमारे भुन गए हैं, तेल अलग हो गया है। अब जो दही का पेस्ट रेडी किया था गैस बंद करके हम इसमें डाल देंगे। फ्रेंड्स, आपको याद रखना है पहले गैस बंद करनी है, फिर ये दही वाला पेस्ट हमने इसमें डालना है, नहीं तो आपकी दही फट जाएगी। और इसको एक मिनट तक चलाते रहना है, फिर गैस ऑन कर देनी है। अब दो तीन मिनट तक गैस पर इसको पकने देंगे। और जो गट्टों वाला पानी था वो मैंने फेंका नहीं है, तो इसमें गट्टे वाला पानी ही ऐड कर रही हूँ मैं। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और ग्रेवी भी हमारी थिक हो जाएगी। आधा चम्मच नमक ऐड कर देंगे। नमक ऐड करने के बाद हमें इसे दो तीन मिनट के लिए अच्छे से पकने देना है। फिर इसमें कुछ धनिया पत्ती डाल देंगे। धनिया पत्ती डालने के बाद जो गट्टे कट किए थे सब इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। तीन से चार मिनट तक लो टू मीडियम गैस पर ही हमने इसको सेकना है। फिर आठ से दस मिनट के लिए हम गट्टों को ढककर रख देंगे ताकि गट्टे हमारे सॉफ्ट हो जाएं। देखो कितने अच्छे गट्टे रेडी हुए हैं। ग्रेवी को हमने कुछ ऐसे पतला सा ही रखना है क्योंकि Gattakisabji ठंडी होने के बाद थिक हो जाती है। गट्टे देखो कितने सॉफ्ट हो गए हैं। बस इस स्टेज पर गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। Gattakisabji को फिर चाहे आप चपाती के साथ खाओ चाहे चावल के साथ खाओ, क्योंकि ये चावल के साथ भी खाने में बहुत टेस्टी लगती है। फ्रेंड्स, आपको रेसिपी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.